इस दिशा में इनमे से कोई एक पौधा मा लचमी चली आएंगी आपके घर उत्तर दिशा में धन की देबी मा लच मी और धन की देःता कुवेर जी का वास माना जाता है इस दिशा को साफ और स्वक्छ रखने के साथ यहां कुछ खास पौधे लगाने से आपको मा लच्मी और कुबेर जी दोनों की कृपा और आशिरबाद प्राप्त होगा और इस दिशा में धन को आकर्षित करने वाले पौधे लगाने से बहुत लाब होता है अगर आपके घर में कोई बालकनी उतर दिशा की ओर है या फिर कोई खुली जगा उतर दिशा की ओर है तो आप इन लखी पौधों को यहां रख सकते हैं आईए आपको बताते हैं उतर दिशा में कौन से पौधे लगाने से आपके धर में बिर्धी होगी दोस्तों बास का पौधा ये बास का पौधा भी लगाना चाहिए वास्तु और फैंक्सुई में बास के पौधे को बहुत सुभ माना जाता है इस पौधे को वास्तु में गुडलक और सोभागे के रूप में देखा जाता है अगर आपके घर में उतर दिशा में बालकनी नहीं है तो इस पौधे को आप कांच के बाउल में भी रख सकते हैं बीच बीच में पौधा यदि खराब हो जाए तो इसे बदलते रहें याद रखें कि कोई भी पौधा मुझाया या सुखा हुआ घर में नहीं रखना चाहिए तुसरा पौधा होता है दोस्तों साधा बाहर मनी पलांट का मनी पलांट के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह पौधा धन को चुम्बक की तरह आकरसित करता है घर के सभी सदस्यों के लिए यह गुडलक चार्म मना जाता है इसलिए इस पौधे को उतर दिसा में लगाने से आपके सुख सम्रिधी में ब्रिधी होती है घर के लोग धन की बचत कर पाते हैं और उनकी जेब हमेशा पैसों से भरी रहती है तुलसी का पौधा दोस्तों तुलसी को मा लच्मी स्वरूप मना जाता है इस पौधे को हिंदु धरों के सभी लोग अपने घर में जरू लगाते हैं और इसकी पूजा करते हैं इस पौधे को लगाने के लिए सबसे उचित दिसा उतर मानी गई है इसे से आपके घर में सांती और संब्रिधी बनी दती है इस पौधे की ब्रिधी के लिए पर्याप्त मात्रा में सुर्य का परकास आना जरूरी होता है इसलिए इस पौधे को वहां रखे जहां पर भरपूर धूप मिलता हो दोस्तों केले का पौधा दोस्तों केले का पौधा लगाना जरूरी होता है उतर दिसा में लगाने के लिए यह पौधा बहुत सुभ माना जाता है इस पौधे को लगाने के बाद इसकी रोजाना पूजा भी करनी चाहिए ऐसा करने से भगवान विश्णु की कृपा आपको प्राप्त होती है दोस्तों और आपके घर में कभी भी धहन की कमी नहीं होती मालचमी भी परिवार के सभी लोगों पर प्रसन रहती है नारंगी का पौधा इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों नारंगी का पौधा नारंगी के पौधे को वास्तु में बहुत खास मना जाता है कहते हैं कि इस पौधे को लगाने से आपके घर की हर प्रकार की बुरी नजर से रचा होती है इस पौधे को उतर दिसा में लगाने से आपके घर में खुश याली बढ़ती है और पारिवार के सभी लोगों में आपसी प्रेम प्रगरता बढ़ती है अगर आपके घर का प्रवेश द्वार उतर दिशा में हो और वहां रोसनी आने की परियापत बेवस्था हो तो आप इस पोधे को वहां भी रख सकते हैं